युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना को लेकर सोमवार को पुलिस दल ने शहर भर में लगे सीसीटीवी कैमरों के फुटेज खंगाल डाले। आखिरकार सीसीटीवी फुटेज ने ही सामूहिक दुष्कर्म के झूठ का पर्दाफाश कर दिया। युवती की सामूहिक दुष्कर्म की कहानी मनगढ़ंत निकली। युवती की शिकायत पर दो अज्ञात आरोपियों के खिलाफ सामूहिक दुष्कर्म का मामला दर्ज किया गया था, लेकिन अब झूठी कहानी बताने वाली युवती के खिलाफ पुलिस नियम अनुसार मामला दर्ज करेगी। 19 वर्षीय छात्रा काटोल मार्ग पर रहती है, वह गायन सीख रही है। सीताबर्डी के एक गायन क्लास से प्रशिक्षण हासिल कर रही है। छात्रा के अनुसार वह सुबह नौ बजे घर से रवाना हुई। साढ़े नौ बजे वैरायटी चौक से पैदल रामदास पेट जा रही थी। रामदास पेट में लैंड्रा पार्क के पास कार में सवार दो युवक उसके पास आकर ठहरे। उन्होंने पता पूछने के बहाने कलमना परिसर ले जाकर बलात्कार किया। दिन दहाड़े अगवा कर गैंगरेप की शिकायत से पुलिस में खलबली मच गई। पुलिस आयुक्त ने इस मामले को बेहद गंभीरता से लिया। जांच के लिए हजार कर्मियों को लगाया था। 40 टीम केवल सीसीटीवी की जांच के लिए बनी थी, जिसने 180 सीसीटीवी की जांच की। डीसीपी सारंग आहवाड़, चिन्मय पंडित, विनीता साहू और मनीष कनवलनिया जांच कर रहे थे। सीसीटीवी की जांच में छात्रा द्वारा दी गई जानकारी झूठी साबित हो गई। इसी बीच शहर पुलिस की महिला पुलिस अधिकारियों की पूछताछ के दौरान भी छात्रा उन्हें आरोपियों के बारे में गुमराह करती रही। बाद में इस बात का खुलासा हो गया कि छात्रा ने प्रेम विवाह के लिए अपने परिजनों से बात की थी, लेकिन वह इसके लिए राजी नहीं थे, इसलिए उसने अपने गैंगरेप का यह सारा ड्रामा रचा था।
कल 12 बजे के आसपास एक साढ़े अठारह साल की लड़की कलमना पुलिस स्टेशन में ऐसा फरियाद दी थी कि वो सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास जब वो म्यूज़िक क्लास के लिए जा रही थी तो रामदास पेट के पास एक मारुति वैन में दो लोग आए और उसको किडनैप किया और किडनैप करके कहीं पे खुली जगह में ले जाके उसके साथ सामूहिक बलात्कार किया। ये फरियाद आते ही पूरी पुलिस यंत्रणा तपास में लगी थी और शहर के अंदाजन सौ लोकेशंस के आसपास के सीसीटीवी जो सीओसी के कैमराज हैं, जो स्मार्ट सिटी के कैमराज हैं और प्राइवेट कैमराज पूरी पड़तालनी करने के लिए अंदाजन 40 टीम क्राइम ब्रांच की, ट्रैफिक ब्रांच की, जोन पांचों जोनल डीसीपीज़ के ये टीम्स लगाए गए थे और पूरी सीसीटीवी के फुटेज की एनालिसिस करके लड़की की पूरी मूवमेंट ट्रैक की गई थी और वो मूवमेंट ट्रैक करने पे ऐसा दिखा कि वो लड़की बस से, स्टार बस से मूनलाइट स्टूडियो के पास उतरने के बाद अलग-अलग डायरेक्शनलेस तरीके से वो उस परिसर में पैदल चलते हुए नज़र आई और उसके बाद एक जगह से उसने एक ऑटो रिक्शा लिया। ऑटो रिक्शा वाले को तीस रुपये दे करके वो मेयो हॉस्पिटल उतरी। वहाँ पे एक दूसरे ऑटो रिक्शा में वो चिखली गांव कलमना के पास है, वहाँ पे गई। वहाँ पे जाने के बाद फिर वो एक डायरेक्शनलेस तरीके से पेट्रोल पंप, किराना दुकान अलग-अलग जगह पे आई और ग्यारह बज के चार मिनट पे फाइनली उसने अपने रिलेटिव्स को फ़ोन किया था। तो ये पूरी सीसीटीवी एनालिसिस के ऊपर से ये, ये समझ में आया कि ये घटना, ये फरियाद गलत है थी और उसके बाद लड़की से भी विचार पूछ की गई, मेडिकल रिपोर्ट्स भी चेक किए गए और ये कंफर्म हुआ कि ये इंसिडेंट गलत है, इस तरह की कोई इंसिडेंट नहीं हुई है।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पांसी, BCN news nagpur.